Hello and welcome to Jupiter education hub. IBPS exam 2020 Corona में कैसे होगा आपका Exam, ये चीज़ें हैं कंपलसरी, क्या है Exam की Guidelines. Exam के पहले ये वीडियो आपको ज़रूर देखना चाहिए अगर आप IBPS पीओ और क्लर्क का Exam देने वाले हैं। जी हाँ, उसके पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। जैसा कि आप सभी को पता है, IBPS ने आरआरबी पीओ क्लर्क के लिए और IBPS पीओ का नोटिफिकेशन तो रिलीज कर ही दिया है। साथ ही में IBPS ने कल ही आरआरबी पीओ और क्लर्क के लिए एग्जाम डेट्स की भी नोटिस जारी कर दिया है। अगर आपको आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो यहाँ पर एक आई बटन आ रहा होगा, वहाँ से आप वो वीडियो देख लीजिए और आप, आपको पता पड़ जाएगा कि आपके एग्जाम्स कब होने वाले हैं आरआरबी पीओ और क्लर्क के लिए। नाउ हम बात करें अगर तो इस बार जो आपका आरआरबी का Exam होने वाला है IBPS की तरफ से, उसमें सोशल डिस्टेंसिंग का जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है ये फैक्टर, क्योंकि ये जो Exam है ये लॉकडाउन में होने वाला है, यानी कि कोरोना के होने के बावजूद IBPS Exam करवा रही है। सो आपके पास क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए, इसके लिए IBPS ने एक डिटेल Guidelines जारी की है, उसी के बारे में अब हम चर्चा करते हैं। सबसे पहले जो कैंडिडेट होगा उसको एक एन नाइन्टी फाइव मास्क वियर करना ज़रूरी है। जी हाँ, मास्क काफ़ी कंपलसरी है। विदाउट मास्क आपको एग्ज़ाम हॉल में या फिर एग्ज़ाम सेंटर के वहाँ पे एंट्री नहीं दी जाएगी। सो आपके पास एक एन नाइन्टी फाइव मास्क होना काफ़ी ज़रूरी है। साथ ही में आपके पास ग्लव्स होने भी ज़रूरी है। उसके बाद एक आपकी पर्सनल पानी की बोतल भी होना ज़रूरी है, यानी कि सेंटर में आपको वहाँ पे कोई भी पानी की व्यवस्था नहीं मिलेगी, आपके साथ ग्लव्स और पानी की बोतल आप खुद कैरी करने वाले हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो पर्सनल हैंड सैनिटाइज़र। जी हाँ, आपका खुद का एक पर्सनल हैंड हैंड सैनिटाइज़र होगा जिसकी जिसकी वजह से आपको बार-बार वहाँ पे हैंड सैनिटाइज करवाया जाएगा। उस साथ ही में आपके मोबाइल में आरोग्य सेतु ऐप जो है वो डाउनलोड होना चाहिए। नेक्स्ट, जैसा कि आप सभी को पता है, दो गज की दूरी जो है वो काफ़ी ज़रूरी है और इसी वजह से एग्ज़ाम हॉल में, एग्ज़ाम सेंटर में आपके वहाँ पे सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जाएगा। साथ ही आप जब आप एग्ज़ाम हॉल में एंटर करेंगे तो आपको थर्मोगन के साथ आपकी थर्मल स्क्रीनिंग की जाएगी और किसी भी स्टूडेंट का अगर टेम्प टेम्परेचर जो है वो 99.14 फ़ारेनहाइट, यानी कि अगर हम डिग्री में देखें तो 37 डिग्री सेंटीग्रेड, जो कि हमारे बॉडी का नॉर्मल टेम्परेचर होता है, उससे अगर कम है तो कम है तो उस कैंडिडेट को एग्ज़ाम हॉल में एंट्री नहीं दी जाएगी, आपको वापस लौटा दिया जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो जैसा कि आप सभी को पता है, जो Exam दे चुके हैं पहले भी IBPS का पिछले साल दिया होगा, सो उसमें रफ शीट प्रोवाइड की जाती है। इस बार आपको कोई भी रफ शीट प्रोवाइड नहीं की जाएगी, बल्कि आप जिस डेस्क पे होंगे, जिस टेबल पे होंगे, वहीं पे आपको आपकी रफ शीट जो है वो वहाँ पे मिलने वाली है। साथ ही अगर हम बात करें कि जिस प्रकार से हमारा Exam खत्म होता है उसके बाद जो है रफ शीट जो है वो हमारा इन्विजिलेटर आके कलेक्ट करता है, लेकिन इस बार कलेक्शन का कोई प्रोसेस नहीं होगा। वहाँ पर एक डस्टबिन हो या फिर एक बॉक्स होगा, उसी बॉक्स में आपको खुद से ही वो रफ शीट वहाँ पे डाल देनी है। साथ ही जो हम कॉपी का यानी कि हमारे आईडी प्रूफ होते हैं, कॉल लेटर होता है, उसकी जेरोक्स जो होती है हम जो साथ में लेके जाते हैं एज अ प्रूफ, वो भी हमें कोई कलेक्ट नहीं किया जाएगा, वो भी एक बॉक्स होगा, उस बॉक्स में डाल दिया जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो एक और इम्पोर्टेंट मैं जो नोटिस देना चाहूँगा या फिर इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहूँगा कि जिस जब हम एग्ज़ाम सेंटर हॉल के पास पहुंचते हैं, एग्ज़ाम सेंटर पर पहुंचते हैं, तो हमें वहां पर एक पहले से एक गेट के ऊपर एक लिस्ट दिखाई देती है जहां पे हमें पता पड़ता है कि हमारा लैब नंबर क्या है, हमारा हमारा जो सीट है वो किस फ्लोर पे है। इस बार वैसी कोई व्यवस्था नहीं है। इस बार आपको सीधे ही जब आप एंट्री करेंगे, जब आपकी स्कैनिंग होगी, उसी समय आपको बता दिया जाएगा कि आपका सीट कौन से फ्लोर पे या फिर लैब पर है। सो यही एक इम्पोर्टेंट जो गाइडलाइन थी वो IBPS ने जो जारी की है उसी का एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन था। अगर आपको कुछ भी डाउट रह जाता है इसके बारे में या फिर आपको मन में कोई शंका आती है तो आप ज़रूर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें, हम उसका पूरा आंसर करेंगे। Thank you so much, best of luck.